Zen, the art of simple living Shunryu Masuno द्वारा लिखी किताब। शुनयो मासुनो जापान में 450 साल पुराने जैन बौद्ध मंदिर के मुख्य पुजारी हैं, जो दुनिया भर के ग्राहकों के लिए एक पुरस्कार विजेता जैन उद्यान डिजाइनर और जापान के प्रमुख कला स्कूलों में से एक में पर्यावरण डिजाइन के प्रोफेसर हैं। पुस्तक आपकी आदतों और परिप्रेक्ष्य में सूक्ष्म बदलावों के बारे में है। बस आपको बस जीने की ज़रूरत है। जैन शैली, आपको यह किताब क्यों पढ़नी चाहिए? लेखक प्रस्तावना में खूबसूरती से व्याख्या करता है। आप किसी प्राचीन शहर के किसी मंदिर या मंदिर में जाते हैं और शांत बगीचों को देखते हैं। आप एक पहाड़ पर चढ़ते हुए पसीने से तरबतर हो जाते हैं और शिखर से व्यापक दृश्य का आनंद लेते हैं। आप एक क्रिस्टल नीले समुद्र के सामने खड़े होते हैं और क्षितिज को देखते हैं। क्या आपने ऐसे असाधारण क्षणों में तरोताजा होने की भावना का अनुभव किया है जब आप रोज़मर्रा की ज़िंदगी की हलचल से दूर हो जाते हैं? आपका दिल हल्का महसूस करता है और आपके शरीर में एक गर्म ऊर्जा का संचार होता है। दैनिक जीवन की चिंताएँ और तनाव एक पल के लिए गायब हो जाते हैं और आप इस क्षण में बस अपने आप को जीवित महसूस कर सकते हैं। आजकल बहुत से लोग अपना पैर खो चुके हैं। वे चिंतित और भ्रमित हैं कि अपना जीवन कैसे व्यतीत करें। यही कारण है कि वे अपने मानसिक संतुलन को बहाल करने के प्रयास में असाधारण की तलाश करते हैं। यहाँ तक एक बार जब आप रीसेट को धक्का दे देते हैं तो असाधारण रोज़मर्रा के बाहर रहता है। आप जीवन की जटिलताओं पर कितना भी विलाप करें, दुनिया को बदलना कोई आसान काम नहीं है। अगर दुनिया वैसी नहीं चल रही है जैसा आप चाहते हैं तो शायद बेहतर होगा कि आप खुद को बदल लें। फिर, आप जिस भी दुनिया का सामना करते हैं, आप आराम से और आसानी से उसमें से गुजर सकते हैं। जीवन शैली बदलना मुश्किल नहीं है, इसके लिए आदतों में थोड़ा बदलाव और परिप्रेक्ष्य में सूक्ष्म बदलाव की ज़रूरत है। जैन एक सुखी जीवन जीने के लिए आदतों, विचारों और संकेतों के बारे में है। पुस्तक सरल आदतों को व्यक्त करती है जो इस परिवर्तन को प्राप्त करने के लिए अभ्यास करना आसान है। पुस्तक को चार भागों में विभाजित किया गया है, जिनमें से प्रत्येक में 20-30 अभ्यास शामिल हैं। मैं एक भौतिक प्रति खरीदने की सलाह दूँगा क्योंकि यह सुंदर चित्रों से भरी हुई है। लेखक हमसे अनुरोध करता है कि इन जैन प्रथाओं को न केवल बौद्धिक रूप से समझें, बल्कि वास्तव में उनका अभ्यास भी करें। आखिरकार आप जो उत्तर खोज रहे हैं, वे भीतर हैं। अपने वर्तमान स्व को सक्रिय करने के तीस तरीके। खालीपन के लिए समय निकालें, पहले खुद को देखें। आप जैसे हैं वैसे ही अपने साथ रहें, लेकिन बिना जल्दबाजी के, बिना अधीरता के। किसी भी दिन आपको केवल 10 मिनट की आवश्यकता है, कुछ भी न सोचने के लिए। खालीपन के लिए समय निकालने का प्रयास करें। किसी भी चीज़ के बारे में न सोचने के लिए समय निकालना, यह एक साधारण जीवन बनाने की दिशा में पहला कदम है। पंद्रह मिनट पहले उठो, जब आपके दिल में जगह न हो तो। नुस्खे, जब हमारे पास समय की कमी होती है तो यह कमी हमारे दिल तक भी फैल जाती है। हम स्वतः कहते हैं, मैं व्यस्त हूँ, मेरे पास समय नहीं है। जब हम ऐसा महसूस करते हैं तो हमारा दिमाग और भी ज्यादा व्यस्त हो जाता है। हम व्यस्त हैं क्योंकि हमारे दिल में जगह नहीं है। सुबह की हवा का स्वाद लें। साधु की लंबी आयु का रहस्य यहाँ पाया जाता है। हर दिन एक जैसा नहीं होता। जब आप अपने जूते उतारें तो उन्हें लाइन अप करें। यह आपके जीवन को सुशोभित करेगा। आपके मन में विकार आपके पैरों में दिखाई देता है। जो आपको चाहिए उसे त्याग दें। यह आपके दिमाग को तरोताजा कर देगा। नई चीजों को प्राप्त करने से पहले पुरानी चीजों के साथ भाग लें। अपने अनुलग्नकों को त्यागें। अपनी धारणाओं को छोड़ दें। अपनी संपत्ति कम करें। सरलता से जीना भी अपने शारीरिक और मानसिक बोझों को त्यागने के बारे में है। यह आश्चर्यजनक है कि एक अच्छे रोने के बाद हम कितना तरोताजा महसूस कर सकते हैं। रोने से आपके दिल में जो बोझ था वो साफ हो जाता है। त्यागने का कार्य, मानसिक और शारीरिक बोझ से अलग होना, उस बोझ से जो हमें बोझिल करता है, अत्यंत कठिन है। कभी-कभी यह वास्तविक दर्द के साथ हो सकता है, जैसे कि जब हम किसी ऐसे व्यक्ति के साथ भाग लेते हैं जो हमें प्रिय है। अगर आप चीजों को बेहतर बनाना चाहते हैं, अगर आप हल्के दिल से जीना चाहते हैं, तो आपको त्याग कर शुरुआत करनी होगी। जिस क्षण आप अलग हो जाएंगे, आपके जीवन में एक नई बहुतायत प्रवाहित होगी। अपनी डेस्क व्यवस्थित करें। सफाई से दिमाग तेज होता है। आपका डेस्क एक दर्पण है जो आपके आंतरिक मन को दर्शाता है। झाड़ू के हर झाड़ू से आप अपने दिमाग की धूल को साफ कर देते हैं। कपड़े के हर स्वाइप के साथ आपका दिल उज्जवल हो जाता है। अपने दिमाग को तरोताजा रखने के लिए सबसे पहले अपने आसपास की चीजों को क्रम में रखना है।
कॉफ़ी का स्वादिष्ट कप बनाएँ। अपना समय निकालने में मिलने वाली खुशी। जब हम प्रयास को समाप्त कर देते हैं तो हम जीवन के सुखों को समाप्त कर देते हैं। सबसे पहले, आप जंगल में जाते हैं और जलाओ लकड़ी इकट्ठा करते हैं। तुम आग बनाओ और पानी उबालो। जैसे ही आप कॉफ़ी बीन्स को पीसते हैं, आप आसमान की ओर देखते हैं और कहते हैं, क्या खूबसूरत दिन है। इस तरह से पी गई कॉफ़ी का स्वाद मशीन से कॉफ़ी की तुलना में काफ़ी बेहतर होने की संभावना है। शायद इसका कारण यह है कि इस प्रक्रिया में प्रत्येक चरण को जीवन में लाया गया है। जलाओ लकड़ी इकट्ठा करना, आग लगाना, फलियों को पीसना, इनमें से किसी भी क्रिया में कुछ भी बाहरी नहीं है। इसे ही मैं जीना कहता हूँ। जीवन के लिए समय और प्रयास की आवश्यकता होती है। कहने का तात्पर्य यह है कि जब हम समय और प्रयास को समाप्त कर देते हैं तो हम जीवन के सुखों को समाप्त कर देते हैं। हर बार सुविधा के दूसरे पहलू का अनुभव करें। कागज़ पर पेन को सावधानी से लगाएँ। आपकी लिखावट में आपका असली रूप देखा जा सकता है। अपना ध्यान अंदर की ओर मोड़ें। ध्यान से लिखने या आकर्षित करने की कोशिश करने पर विचार करें। इसे दूसरों को दिखाने के इरादे से नहीं, बल्कि ध्यान से अपने भीतर का सामना करके। आपका सच्चा स्व एक ही पंक्ति या अक्षर के माध्यम से दिखाई देगा। एक तेज आवाज़ का उपयोग करने का प्रयास करें। यह खुद को प्रेरित करने का एक तरीका है। अपने पेट से बोलो और अपने दिमाग को जगाओ। जब आप ज़ोर से बोलते हैं तो निश्चित रूप से आप अपनी आवाज़ को स्पष्ट रूप से सुन सकते हैं। लेकिन इसके अलावा यह आपके मस्तिष्क को उत्तेजित और सक्रिय करता है। दिन में एक बार तेज आवाज़ का उपयोग करने का प्रयास करें। भले ही आपने अपने सुबह के अभिवादन में बहुत अधिक दिल लगाया हो, आपको आश्चर्य हो सकता है कि यह कितना अच्छा लगता है। अपने भोजन की उपेक्षा न करें। खाने के बारे में अपना भोजन बनाओ, पूरे मन से खाओ और पियो। हम स्वादिष्ट चीज़ों का आनंद क्यों लेते हैं? क्योंकि हम में जीवन उसी का स्वाद लेता है जिसे जीवन ने दूसरे में उगाया है। भोजन करते समय प्रत्येक काटने के बाद रुकें। कृतज्ञता की भावना का स्वाद लें। झेन अभ्यास केवल बैठे हुए ध्यान नहीं है। हम प्रत्येक भोजन में इन पाँच चीज़ों पर विचार करते हैं, भोजन के लिए कृतज्ञता व्यक्त करते हैं और हम प्रत्येक काटने के बाद रुकते हैं, अपनी चीनी कांटा लगाते हैं। इस विराम का उद्देश्य हमें प्रत्येक काटने के साथ कृतज्ञता की भावनाओं का स्वाद लेने में सक्षम बनाना है।
भोजन केवल भूख मिटाने के लिए नहीं है, वे हमारे प्रशिक्षण का अभ्यास करने के लिए एक महत्वपूर्ण समय है। सब्ज़ी केंद्रित आहार के लाभों की खोज करें। शाकाहारी उपवास आपके मन और शरीर के लिए एक त्वरित सफ़ाई है। भोजन वो है जो आपके शरीर और दिमाग दोनों का निर्माण करता है। अपने पसंदीदा शब्दों की तलाश करें। अपने दिमाग के साथ रहने का समय। उदाहरण के लिए, सभी चीज़ें शून्यता से आती हैं। अपने आप को आसक्तियों से मुक्त करने के लिए एक जैन वाक्यांश। शून्य में अनंत क्षमता है। इसका अर्थ है कि मनुष्य कुछ भी न होने के कारण पैदा हुआ है। फिर भी हम सभी के भीतर अनंत क्षमता है।